हरे कृष्णा, राधे राधे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको दहलीज पूजन करके बताने वाली हूँ। आप सभी जानते हैं कि दहलीज पूजन के अनेकों लाभ हैं, लेकिन मेरी कुछ बहनें हैं जो कहती हैं, दीदी हमें सुबह के समय इतना टाइम ही नहीं मिलता है कि हम अपनी दहलीज पूजन कर पाएँ। तो आज की वीडियो में मैं आपको ऐसे दो तरीके बताने वाली हूँ बहुत आसान से कि अगर आप इन्हें आजमाएंगी तो आप जो है रोज़ अपनी दहलीज पूजन कर पाएंगी। तो दहलीज पूजन हमेशा सुबह के समय किया जाता है और कहते हैं लक्ष्मी नारायण सुबह के समय भ्रमण पे निकलते हैं और जिस किसी की भी दहलीज सुंदर से सजाई हुई होती है, लिपि पुती होती है, माता लक्ष्मी उस घर में प्रवेश कर जाती हैं और जहां माता लक्ष्मी होंगी वहां तो कभी भी धन की तंगी हो ही नहीं सकती। और देहरी पूजन से क्या होता है ना, पितृदोष भी समाप्त हो जाता है। तो अगर अभी तक आप दहलीज पूजन नहीं करते थे तो मैं आपसे इतना ही कहूँगी कि नई साल के पहले दिन से आप दहलीज पूजन शुरू कर दें। तो यहाँ पर लिया है मैंने एक लोटे में जल और थोड़ा सा गंगा जल मिला लिया है। अब मैंने थोड़े से छींटे मार लिए हैं दहरी पे और दहलीज का जो है साफ़ सफाई मैं सुबह नहाने से पहले कर चुकी हूँ। तो देखिए, पहले के लोग जो थे, जिनके मकान कच्चे होते थे, वो लोग गोबर से जो है दहरी को और लीपा करते थे, लेकिन क्योंकि अब जो है गोबर से कोई लीपता नहीं है और पक्के मकान हैं, तो आप जो है ये गेरू जो आता है, लाल मिट्टी भी जिसे कहते हैं, आप चाहें इससे भी अपनी दहलीज को आ, किसी भी तरह से आप चाहें डिज़ाइन बना सकते हैं, जो भी आपको आता हो। और या फिर आप हल्दी से, आटे से, जैसे भी आपको सुविधा लगे, या फिर चावल को भिगो के उसको पीस लें और उसमें थोड़ी सी हल्दी मिला लें, आप इस तरह से भी आप जो है दहलीज पूजन कर सकते हैं। तो दहलीज पे आप चाहें स्वास्तिक बना सकते हैं, आप लक्ष्मी जी के चरण बना सकते हैं, या कोई भी फूल पत्ती की डिज़ाइन आप बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर बहुत ही सरल तरीके से देखिए ये डिज़ाइन बनाया है और ज़्यादातर मैं ना यही डिज़ाइन डाल देती हूँ, तो ये जल्दी भी बन जाता है और देखने में सुंदर भी लगता है। लक्ष्मी जी के चरण जो है ना, मैंने थोड़ा सा साइड में लगा रखे हैं। बीच में लगाने से मुझे थोड़ा डर लगता है कि जो है लक्ष्मी जी के चरण पर किसी के पैर ना पड़े, जिससे कि उनका अनादर हो। तो देखिए यहाँ पर जो है मैंने खड़िया मिट्टी भी घोल के रखी है। और फ्रेंड्स, मैं सच बताऊँ, मुझे इसकी खुशबू बहुत पसंद है, तो मैं जो है इसी से दहरी पूजन करती हूँ। अगर आप डेली में नहीं भी कर पाते हैं ना, तो कम से कम जैसे भी आप जब कोई व्रत करते हैं या फिर कोई त्यौहार होते हैं, एकादशी हो गई या जैसे कोई वैभव लक्ष्मी के व्रत कर रहा है या कुछ भी, तो आप छोटे-छोटे त्योहारों पे दहलीज पूजन जरूर करें। पूर्णिमा हो गई, अमावस्या हो गई, इस तरह से। तो देखिए यहाँ पर रखे हैं मैंने थोड़े से अक्षत और उसके ऊपर जो है मैंने रखा है एक दिया। दिया आप मिट्टी का भी जला सकते हैं। यहाँ पर मैंने जो है पीतल का दिया रख दिया है। और अभी सुबह सुबह जो है किसी को बाहर जाना भी नहीं है, सब सो रहे हैं क्योंकि ठंड का टाइम है।
तो जो है मैंने बीचों बीच में दिया जलाया है और अगर संध्या के समय दिया जलाते हैं तो वो थोड़ा सा साइड में लगा देते हैं, दरवाजे के राइट साइड में। और अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं या बार-बार किसी का बाहर आना जाना हो रहा हो तो फिर आप साइड में ही दिया लगाएं, जिससे कि वो दिया कोई लांग कर ना जाए और उसमें किसी का पैर ना लगे। तो यहाँ पर मैं थोड़े से पुष्प चढ़ा रही हूँ और मुझे ना फूलों के बिना कोई भी पूजा अधूरी अधूरी सी लगती है। मुझे फूलों की महक बहुत पसंद है। तो क्योंकि दहलीज पूजन कर रहे हैं तो फूल तो बनते ही हैं। अगर आपके पास नहीं हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और ये मैं लाई हूँ गुलाब का फूल, ये चढ़ाएंगे हम माता लक्ष्मी जी के चरणों के पास। तो इस तरह से देखिए ये हो चुका है दहलीज पूजन। ये दहलीज पूजन ना सुबह जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी हमें करना चाहिए। तो सुबह उठकर ना हर महिला को सबसे पहले अपने दरवाजे की साफ़ सफाई करने के बाद ना दहलीज ज़रूर लीपनी चाहिए। आप दहरी चाहे हल्दी से, गेरू से या फिर कुमकुम से, तो कैसे भी आप अपनी दहलीज को सजा सकते हैं। अब देखिए मैं आपको बताती हूँ दूसरा तरीका जो कि और भी ज़्यादा सरल है। तो यहाँ पर फिर मैंने इसी तरह से थोड़े से गंगा जल के छींटे लगा लिए हैं। दहलीज की साफ़ सफाई हो चुकी है। और फ्रेंड्स ये वीडियो है अगले दिन की। तो यहाँ पर जो है मैंने लिया है हल्दी और मैं अपनी दहलीज को थोड़ा सा लीप दूंगी। देखिए तो आप भी इसी तरह से करें, आप ज़्यादा ना करें तो एक पतली सी एक लाइन बना दें आप हल्दी की, और आप चाहें स्वास्तिक बना दें। आप ज़्यादा कुछ नहीं कर सकती हैं तो आप लक्ष्मी जी के चरण बना दें, या फिर आप एक छोटा सा फूल ही क्यों ना बना दें, लेकिन आपको ना रोज़ अपनी दहलीज पे कुछ ना कुछ ज़रूर बना के रखना है, ठीक है। और अगर आप ये भी नहीं कर सकते तो जो स्टिकर्स आते हैं ना मार्केट से, आप उस स्टिकर्स को भी लगा के रख सकते हैं। बस ध्यान ये देना है कि उसकी साफ़ सफाई रोज़ सुबह होनी चाहिए।
और धूप दीप से आप अपनी दहलीज़ का पूजन ज़रूर करें।
ठीक है। और जो हम दिए के नीचे जो चावल रखते हैं तो उन चावलों को ना कभी भी हमें झाड़ू से झाड़ के फेंकना नहीं है। उन चावलों को आप पक्षियों के लिए डाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर दूसरा भी मैंने आपको सरल तरीका बताया है। या तो आप खाली हल्दी से लीप दें, यानी कि एक पतली सी आप लाइन बना दें। अगर आपके पास फूल हैं तो आप फूलों से कोई भी डिज़ाइन आप बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक सीधी लकीर आपको खींच के बता दी है। तो देखिए दीपावली पर हम लोग अपनी दहलीज को कितना सुंदर सजाते हैं, कितनी सुंदर सुंदर डेकोरेशन करते हैं कि माता लक्ष्मी का आगमन होगा। तो आप ही बताइए, क्या आप पूरी साल नहीं चाहते कि माता लक्ष्मी आपके घर आएँ? क्या आपको माता लक्ष्मी की ज़रूरत नहीं होती? तो देखिए अगर आप भी चाहते हैं तो आप भी बस दो मिनट या पाँच मिनट अपने सुबह के निकाल के और आप अपना दहलीज पूजन जरूर करें।
तो सुबह में आप नहाने से पहले घर के दरवाजे की साफ़ सफाई कर दें, एक सुंदर सी कोई डिज़ाइन बना दें आप, और आप चाहें उसका पूजन जो है आप नहाने के बाद भी कर सकते हैं।
तो अगर आप दो मिनट या पाँच मिनट दहलीज पूजन के लिए निकालेंगे ना, तो आप जो है बहुत सारे बदलाव देखेंगे, घर में बहुत खुशियाँ आने लगेंगी। तो बस यही है आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।